दोस्तों नमस्कार, मैं जगन्नाथ गौतम, Desh Rojana यूट्यूब मंच पर आपका स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी दिन से ये चर्चाएँ चल रही हैं कि आखिर भाजपा का नया राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बनेगा, लेकिन कई कारणों के चलते इस मुद्दे पर फैसला नहीं हो पा रहा। भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष कौन बने, इस पर प्रधानमंत्री मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह जी की अलग राय बताई जाती है, जबकि मोहन भागवत जी जो आरएसएस के प्रमुख हैं और जो भारत जो भाजपा का मातृ संगठन है, उनका इस मामले पर अलग अलग राय है उनकी। तो जो बातें भाजपा के सोर्सों से निकल कर आ रही हैं, उनमें बताया जा रहा है कि आरएसएस और आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी चाहते हैं कि वसुंधरा राजे को भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाए। वो बहुत ही विद्वान भी हैं, बहुत अनुभवी भी हैं। राजस्थान की मुख्यमंत्री रहते हुए जिस तरीके से उन्होंने कार्य किया है भाजपा के लिए, वो काबिले तारीफ रहा है। दूसरा नाम जो है संजय जोशी जी का है। बताया जाता है कि जिस दिन से आज से 10 साल 11 साल पहले जब मोदी जी को प्रधानमंत्री पद का दावेदार के रूप में भाजपा ने पेश किया था, उसी दिन से उन्होंने संजय जोशी को ठिकाने लगाने का काम किया। आप जानते हैं कि संजय जोशी हिंदुत्व का बहुत बड़ा चेहरा है, लेकिन कई कारणों के चलते मोदी जी से उनकी पटती नहीं थी, इसलिए 10-11 साल से चाहे अनचाहे यानी आरएसएस के चाहने के बावजूद मोदी जी का जो वक्त चल रहा है उसमें उन्होंने संजय जोशी को खुड्डे लाइन लगा के रखा है।
अब बताया जा रहा है कि जब राजस्थान के चुनाव हुए थे तो जैसी की संभावना थी और जो अनुभवी वसुंधरा राजे थी कि उन्हीं को सीएम बनाया जाएगा, लेकिन बताया जाता है कि मोदी जी और शाह जी बिल्कुल नहीं चाहते थे कि वसुंधरा राजे हरियाणा की फिर सीएम बने, और हुआ भी यही कि उन्होंने उनको सीएम नहीं बनने दिया और एक अनजान चेहरे भजनलाल को सीएम, भजनलाल शर्मा को सीएम बनवा, बनाया वहाँ का, और उस पर काफ़ी उखाड़ पछाड़ भी हुई और ये भी चला था कि इस मुद्दे पर जो वसुंधरा राजे के पास सत्तर पिछहत्तर एम एल ओ, एम एल एस का समर्थन था, तो कांग्रेस वहाँ पर वसुंधरा राजे को अपने कांग्रेस के विधायकों का समर्थन देकर राजस्थान का मुख्यमंत्री बनाना चाहती थी, समर्थन देना चाहती थी। ये खूब चर्चाओं में बात रही, लेकिन जैसे तैसे वसुंधरा राजे को मना लिया गया और उनको राष्ट्रीय उपाध्यक्ष का पद दे दिया गया। आज भी वो भाजपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं। अब माना जा रहा है कि वसुंधरा राजे कभी भी किसी से दबती नहीं है और उन्होंने कभी भी मोदी जी और अमित शाह जी के सामने घुटने नहीं टेके। उन्होंने अपने शर्तों पर राजनीति की, कभी भी दबाव में नहीं आई। इसलिए वह दोनों वसुंधरा राजे को पसंद नहीं करते। लेकिन जो नियम बनाया गया था कि पिछहत्तर पार से उम्र वालों को ना तो टिकट दिया जाएगा, ना ही किसी बड़े पद पर बिठाया जाएगा, ये नियम मोदी जी के आने के बाद लागू हुआ और जो भाजपा के वरिष्ठतम नेता थे और आडवाणी जी के पहला जो राजनीति कर रहे थे, चाहे जोशी जी हों, आडवाणी जी हों और कई नाम हैं, उन सबको घर बिठा दिया गया कि पिछहत्तर पार कि, कि जो भाजपा के नेता हैं उनको कोई पद नहीं दिया जाएगा, न चुनाव में टिकट दिया जाएगा। अब कहा जा रहा है कि मोदी जी खुद अब साल डेढ़ साल में पिछहत्तर साल के हो जाएँगे और यदि वसुंधरा राजे भाजपा की राष्ट्रीय अध्यक्ष बन गई तो वो इस नियम को आगे जारी रखना चाहेंगी और उनकी इच्छा होगी कि पिछहत्तर साल के होने पर मोदी जी पद त्याग दें और ये, ये मौका किसी कम उम्र के भाजपा नेता को दें। तो कहा जा रहा है कि मोदी जी इस बात से डरे हुए हैं और उनका डर जो है यहाँ तक हावी हो गया है कि जो भाजपा सूत्र बता रहे हैं कि मोदी जी अब वसुंधरा राजे को भाजपा के राष्ट्रीय पद अध्यक्ष की जगह राजस्थान का सीएम बना, बनाने को तैयार हैं। चूँकि यदि वो सीएम बन जाएंगी तो कोने में एक राज्य की राजनीति करती रहेंगी और यदि राष्ट्रीय अध्यक्ष बनी तो उनके लिए, उनकी भविष्य के राजनीति के लिए, उनके प्रधानमंत्री पद के लिए खतरा पैदा हो सकती हैं और वो नहीं चाहते कि किसी भी कीमत पर वसुंधरा राजे राष्ट्रीय अध्यक्ष की कुर्सी पर बैठें। लेकिन दोस्तों, आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत जी इस बात पर अड़े हुए हैं कि वसुंधरा राजे एक तो महिला हैं, किसी बड़ी महिला को ये पद नहीं मिला है तो ये पद महिला को मिलना चाहिए। यदि वसुंधरा राजे को भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाता है तो देश की बड़ी संख्या में महिलाएं भाजपा से और जुड़ेंगी और वो चूंकि अनुभवी हैं तो बेहतर तरीके से उनके नेतृत्व में भाजपा और तेजी से आगे बढ़ेगी। इस बीच एक और चौंकाने वाली खबर आई है कि संजय जोशी जी भी प्रधानमंत्री जी से मिले, उनसे उनकी मुलाकात हुई है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि अपनी उम्र को देखते हुए मोदी जी पर यह दबाव पड़ रहा है कि वो ज़्यादा विरोध ना करें। वसुंधरा राजे के राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने में रोड़ा ना अटकाएं, उनको राष्ट्रीय अध्यक्ष बनने दें। वैसे आरएसएस ये भी चाहता है कि जो हिंदुत्व का बड़ा नाम रहे हैं संजय जोशी, उनको भी यदि भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया जाता है तो भी उन्हें कोई परेशानी नहीं है। तो दोस्तों, ये चर्चाएं देश की राजनीति में तैर रही हैं। अब देखना ये है कि मोहन भागवत जी अपनी पसंद का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनवा पाते हैं या नहीं, या अभी भी मोदी शाह की जोड़ी अपनी पसंद का राष्ट्रीय अध्यक्ष बना सकती है या नहीं। लेकिन आने वाले कुछ ही समय में ये सबको पता चल जाएगा कि भाजपा का राष्ट्रीय अध्यक्ष आरएसएस की पसंद का होगा या प्रधानमंत्री मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह की पसंद का होगा। लेकिन जो भी होगा वो चौंकाने वाला नाम जरूर होगा। और देखते हैं इस मुद्दे पर जीत आरएसएस की होती है या प्रधानमंत्री मोदी जी और गृह मंत्री अमित शाह जी की। तो दो-, दोस्तों, देखते रहिए Desh Rojana. मिलते हैं कल फिर नए मुद्दे पर नए एपिसोड में। जय हिंद, जय भारत, जय संविधान।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।